तो यहां पर आप लोग देख सकते हो यह नियूट्रल निकल रहा है मतलब क्या आ रहा है इसका ना कोई चेंज नहीं हो रहा है समझ जो मतलब जो येलो को लगए लिटम से बढ़ता वो येलो ही है अभी उसमें कोई भी चेंज अभी फिलाल नहीं आए है यह है हम लोगों का लेमन जूस लेमन ड्रॉप बैने लिया है अब लोग स्टाट करते हैं इसको जालते है हम लोग हमारे लेमन जूस में यहाँ पर यह मैंने होमेड लिटम से बनाएं आप लोग देख सकते हो इसका कलर किस सफरीके से ग्रीन हो चुका है तो यह पर यह दीखिए आप लोग अगर अच्छे देखेंगे थोड़ा इसका तो इसकी जो pH scale आएगी वो around 5 to 6 आएगी ठीक है तो मतलब होगा वो acidic उसके बार हम लोग दालेंगे हमारे detergent powder वाली liquid में और अब आप लोग देख सकते हो कितना ख़दरनाक color का यह red color हम लोगों को मिला है okay तो यह pure acid zero okay दोसी इसका जो scale है वो zero है तो आप पर हम लोग लेंगे अभी soap mixture तो अभी हम लोग इसको dip करते हैं और देखते हैं कि यह कैसा color में आता है तो आप लोग जैसे की देख सकते हो यह वाला जो है वो आया है red color में तो काफी अलग सा red आया था कि यह थोड़ा सा like thick mixture था जो soap का था और आप लोग अभी देख सकते हो यह जो face wash काया है वो बिल्कुल ही neutral है क्योंके there are no changes in the litmus paper ठीक है जैसी के आपको पता है अगर red litmus paper और red ही रहता है तो वो क्या होता है वो acidic होता है और blue litmus paper red में जो change जाता है तो वो जाता है acidic और यहां पर हम लोगों के lemon juice वाला पी एच पेपर में आया है वह एक green around green आया है तो आप लोग पिछले पर देख सकते हो वो आया है five four या five आया राउंड ठीक है उसके बाद हम लोगों के detergent वाला आपको सब जूम करके दिखा दिखा दियो आप देख सकते तो यह कितना स सूखने के बाद बता देती हूं आप लोगों को अब आप देख सकते हो ओके तो यहां पर यह सब सूख गए है इसका जो लेमन वाला वो ग्रीन ही आया है ठीक है तो आप लोग बाएदर मेंचे कॉमेंट करके जुरू बताना कि आपको लीटमसेबर की वीडियो चाहिए त थांगिव वाचिंग बढबाए तेक क्यार अच्युक्त